जिन लोगों का शरीर बहुत दुबला पतला है, वह अपने शरीर को मोटा करने के हर संभव प्रयास करते हैं। आज हम आपको गर्मी में मोटा होने के उपाय के बारे में बताएंगे। ठंडी के मौसम की अपेक्षा गर्मियों में वजन बढ़ाना थोड़ा कठिन होता है, लेकिन सही प्रकार की डाइट प्लान और एक्सरसाइज को करके आप आसानी से गर्मी में भी मोटा हो सकते हैं। गर्मी के मौसम में यदि आप पानी के साथ साथ पौष्टिक आहार लेते हैं तो कुछ ही दिनों में वजन को बढ़ाया जा सकता है। समर सीजन में सभी को टी शर्ट और हल्के कपड़े पहनना पसंद होता है, लेकिन बॉडी न होने की वजह से किसी तरह एक कपड़े आपके ऊपर फिट नहीं होते हैं। गर्मियों के मौसम में हमारा मन कई प्रकार के स्वादिष्ट भोजन को करने का होता है। यदि आप टेस्टी फूड साथ प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट और कैलोरी से भरपूर भोजन करते हैं जो समर सीजन में वजन को जल्दी बढ़ाया जा सकता है। आइए गर्मी में मोटा होने के उपाय जानते हैं। गर्मी में मोटा होने के लिए खाएं ताज़े फल। फलों में सभी प्रकार के पोषक तत्व और विटामिन होते हैं जो वजन बढ़ाने में मदद करते हैं। गर्मियों के मौसम में आपको कई प्रकार के फल आसानी से मिल जाएंगे। गर्मी में मोटे होने के उपाय में आप आम, सेब, केला आदि फलों का सेवन करें। केला में पोटेशियम की अच्छी मात्रा होती है। एक्सरसाइज के दौरान शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो सकती है जो थकान और कम ऊर्जा दर्शाता है। फलों में पानी की मात्रा भी अधिक होती है। गर्मियों में मोटा होने के उपाय में खाएं पनीर। पनीर में फैट और कैलोरी की मात्रा होती है। यह स्वाद में तो अच्छा होता ही है, इसके साथ ही यह प्रोटीन का एक बहुत अच्छा स्रोत है। प्रोटीन को आप अपने खाने शामिल करने के लिए पनीर की सब्जी भी खा सकते हैं, जिससे आपको अतिरिक्त कैलोरी मिले। अगर आप गर्मियों में वजन बढ़ाना चाहते हैं तो पनीर का सेवन जरूर करें। गर्मी में मोटा होने के उपाय में दही खाना चाहिए। दही का सेवन गर्मियों में करना बहुत ही लाभदायक होता है। यह ठंडा होता जो आपकी बॉडी ठंडा रखने में मदद करता है। फुल फैट दही एक और स्वस्थ स्नैक है जो कि अपने पोषण तत्व के लिए जाना जाता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स का एक संतुलित मिश्रण होता है। दही का उपयोग करके आप कई सारी हेल्दी वेट गेन रेसिपी बना सकते हैं। गर्मियों में मोटा होने के लिए खाएं चॉकलेट। चॉकलेट का सेवन गर्मियों में भी किया जा सकता है, यह वजन बढ़ाने में मदद करती है। डार्क चॉकलेट में बहुत अधिक मात्रा में वसा और कैलोरी पाया जाता है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी मौजूद होता है। यदि कोई व्यक्ति गर्मी में मोटा होना चाहता है तो उसे प्रतिदिन ऐसा डार्क चॉकलेट खाना चाहिए जिसमें कम से कम सत्तर प्रतिशत कोको मौजूद हो। समर सीजन में वजन बढ़ाने के लिए खाएं मुनक्का। मुनक्का जो एक प्रकार से सूखे अंगूर होते हैं, इनका सेवन मोटा होने में मदद करता है। इसमें फ्रुक्टोज और ग्लूकोज पाया जाता है जो हमें एनर्जी प्रदान करता है। वजन बढ़ाने के लिए आप रोज आठ से दस मुनक्का सुबह शाम दूध में उबाल कर खाएं। कुछ ही दिनों में आपका वजन बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा।
अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।